EXAM TONIC DUS KA DUM PART - 9 में मैं एम एस अख्तर आप सबों का स्वागत करता हूँ। आज का हमारा टॉपिक है An Epitaph. Dear friends, An Epitaph is a poem and its poet is Walter De La Mare. तो An Epitaph एक कविता है और इसके कवि हैं Walter De La Mare. जैसा कि हर वीडियो लेक्चर में मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि प्रत्येक कविता और उसका कवि का नाम आपको याद होनी चाहिए, क्योंकि ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों सेक्शन में आ, पूछा जाता है पोएम एंड पोएट से। ऑब्जेक्टिव सेक्शन में इस प्रकार पूछ लेगा An epitaph has been written by dash, तो आपका आंसर हो जाएगा Walter De La Mare. और सब्जेक्टिव सेक्शन जो है उसमें मैचिंग में पूछा जाएगा, आ, तो कॉलम ए और कॉलम बी होगा, कॉलम ए में कविता का नाम होगा, कॉलम बी में कवि का नाम होगा और आपको मैच करना होगा। तो आप अच्छी तरह से याद रखेंगे An epitaph has been written by Walter De La Mare. चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है number 1, An epitaph is an dash. An epitaph dash है, तो An Epitaph डैश है तो क्या है? ओड है, एलेजी है, सोनेट है, लव पोएम है। डियर फ्रेंड्स, An Epitaph जो है ये एक मातम कविता है और मातम के लिए एलेजी टर्म यूज होता है। तो An epitaph is an elegy याद रखेंगे। An epitaph is an elegy. An epitaph एक एलेजी है क्योंकि यह एक शोकपूर्ण, यह एक मातमपूर्ण कविता है। हमारा दूसरा क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन है Walter De La Mare is a dash poet. Walter De La Mare dash poet हैं। तो Walter De La Mare क्या रोमांटिक पोएट हैं, लव पोएट हैं, चिल्ड्रेंस पोएट हैं या नेचर पोएट हैं? तो याद रखेंगे Walter De La Mare बच्चों के लिए अधिक से अधिक कविता लिखे और Walter De La Mare children's poet के नाम से जाने जाते हैं। तो सेंटेंस आप कंप्लीट याद रखिएगा, Walter De La Mare is a children's poet. Walter De La Mare is a children's poet. चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है question number 3, Walter De La Mare was born on dash and died on dash. Walter De La Mare का जन्म कब हुआ और मृत्यु कब हुआ, यही हमारा क्वेश्चन है। याद रखेंगे Walter De La Mare का जन्म 1873 ईस्वी में हुआ है, 1873, और इसका मृत्यु हुआ है 1956। तो हमारा आंसर होगा ए। कंप्लीट सेंटेंस इस प्रकार आप याद रखेंगे, Walter De La Mare was born on 1873 and died on 1956। हमारा अगला क्वेश्चन है Walter De La Mare was children's poet as well as dash. तो याद रखेंगे Walter De La Mare को चिल्ड्रेंस पोएट कहा जाता है, जैसा कि अभी मैंने आप लोगों को बताया Walter De La Mare को चिल्ड्रेंस पोएट कहा जाता है, साथ ही साथ सुपर नेचुरल पोएट भी कहा जाता है।
तो सेंटेंस आप याद रखेंगे, Walter De La Mare was a children's poet as well as supernatural poet. तो Walter De La Mare children's poet भी थे और सुपर नेचुरल पोएट थे, आप याद रखेंगे इसको। चलिए चलते हैं हम लोग आगे। हमारा अगला क्वेश्चन है question number fifth, songs for children and peacock pie are the works of dash. ये सॉन्ग्स फॉर चिल्ड्रेन एक है, दूसरा है पीकॉक पाई, ये दोनों याद रखेंगे बुक्स हैं। सॉन्ग्स फॉर चिल्ड्रेंस और पीकॉक पाई ये दोनों क्या हैं, बुक हैं। तो सॉन्ग्स फॉर चिल्ड्रेन और पीकॉक पाई ये दोनों बुक्स हैं और ये दोनों बुक्स को Walter De La Mare ने लिखा है। हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। तो songs for children and peacock pie are the works of Walter De La Mare. चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग। हमारा अगला क्वेश्चन है, Walter De La Mare lost his father at the age of dash. Walter De La Mare lost his father at the age of dash. तो Walter De La Mare ने अपने पिताजी को खो दिया किस उम्र में? मतलब Walter De La Mare कितना वर्ष का था जब उसके फादर डेथ कर गए? तो याद रखेंगे Walter De La Mare सिर्फ और सिर्फ फोर इयर्स का था, चार वर्ष का था। तो Walter De La Mare lost his father at the age of four. Seventh number में हम लोग चलेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है Walter de la Mare was awarded with. Walter de la Mare को आ, किस प्राइज से सम्मानित किया गया था? तो याद रखेंगे Walter de la Mare was awarded with order of merit. Order of merit जो है अवार्ड इसको मिला था, याद रखेंगे। चलिए चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। आ, हमारा अगला क्वेश्चन है Walter de la Mare was awarded with order of merit in dash by Queen Elizabeth second. Walter de la Mare को ऑर्डर ऑफ मेरिट से सम्मानित किया गया था क्वीन एलिजाबेथ द्वितीय के द्वारा, कब, किस ईस्वी में? याद रखिएगा Walter De La Mare को order of merit Queen Elizabeth second ने ऑर्डर ऑफ मेरिट से सम्मानित किया था नाइनटीन फिफ्टी थ्री, उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में। याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। Walter de la Mare was awarded with order of merit in 1953 by Queen Elizabeth second. चलिए next question, question number ninth को देखते हैं। Walter de la Mare was born in the village of Charlton in Kent dash. तो Walter De La Mare का जन्म जो है आ, केंट का एक गांव चार्ल्टन में हुआ था। आ, कब हु, सॉरी किस देश में? अमेरिका में, जर्मनी में, इंग्लैंड में, इटली में? तो याद रखेंगे इंग्लैंड में।
चलिए हमारा अंतिम क्वेश्चन है दस number, inscription on a tomb in memory of dead is called. मतलब मृत के याद में, मृत के याद में कब्र पर लिखी गई, आ, लिखा हुआ चीज क्या कहलाता है। मतलब कोई जब डेथ कर जाता है उसको कब्र में दफना दिया जाता है और उसके कब्र के पास जाकर उसके याद में अगर हम कहानी कविता कुछ भी लिखते हैं तो वो क्या कहलाता है, तो उसी को Epitaph कहा जाता है, याद रखेंगे। तो Epitaph का ये परिभाषा है, डेफिनेशन है, inscription on a tomb in memory of dead is called epitaph. Thanks for watching my video. जल्दी ही मिलते हैं हम लोग अगले पार्ट में।